Hello everyone, मेरा नाम Nishit and welcome to crazy GK trick. दोस्तों, आज के सेशन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और बहुत दिनों से बच्चों की डिमांड आ रही थी कि data interpretation की क्लासेस लेकर आएँ। देखिए, data interpretation क्या होता है, तो सबसे पहले data interpretation का महत्व क्या है। तो देखिए, आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, अगर Maths का सिलेबस पूछ रहे हैं तो data interpretation यानी DI ज़रूर पूछेगा। क्या होता है data interpretation? तो बेसिकली data interpretation अपने आप में कोई टॉपिक नहीं है, बल्कि बाकी टॉपिक्स यानी जैसे परसेंटेज हो गया, ठीक है, परसेंटेज हो गया, एवरेज हो गया, रेशियो एंड प्रोपोर्शन हो गया, इन सब का कहीं ना कहीं एप्लीकेशन है हमारा data interpretation. ठीक है, अब बेसिकली data interpretation में हमें जो सबसे ज़्यादा डर लगता है वो लगता है इन डायग्राम से, जिनको हम कहते हैं pie chart, line graph, bar graph, table DI, caselet DI, radar DI. तो यहाँ पर मैंने आपको छोटा छोटा सबको बारे में बता भी रखा है कि इस टाइप का आपको pie chart दिखता है, ठीक है, ये आपका लाइन ग्राफ है, ये आपका बार ग्राफ है, ये आपका टेबल DI है, रेडार DI है, एक केसलेट DI और होता है, ठीक है। तो इस टाइप के जितने भी क्वेश्चंस हमसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनके बेसिक कंसेप्ट्स को लेकर आज हम डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ इन पर क्वेश्चंस भी बनाएंगे। तो सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। बिल्कुल बेसिक से शुरू करूंगा हमेशा की तरह, एकदम बेसिक से शुरू करूंगा हमेशा की तरह, और आपको पूरे के पूरे जितने भी यहाँ पर आपको ये data interpretation के चार्ट दिख रहे हैं ये सब मैं कंप्लीट करवाऊंगा। तो शुरुआत करते हैं चलिए pie chart से, जो कि सबसे पॉपुलर फॉर्मेट में से एक है। तो pie chart होता क्या है सबसे पहले वो समझ लेते हैं। तो देखो, बेसिक्स ऑफ pie chart में आपको दो तीन चीज़ें समझनी है। सबसे पहले तो ये समझना है कि pie chart क्या होता है। तो देखिए, कुछ नहीं है, एक सर्कल है, इसी सर्कल के सेंटर से आप अलग अलग ब्रांचेस इस तरीके से निकाल के कुछ सेक्शंस बना देते हैं। ये जो सेक्शंस होते हैं ना, ये अपने आप में कुछ एक कैटेगरी बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये जो मैंने अभी एक pie chart बनाया हुआ है, ये बेसिकली एक कंपनी के रेवेन्यू का चार्ट है, ठीक है। एक कंपनी है, कंपनी, इसके रेवेन्यू का चार्ट है कि इस कंपनी का कितना रेवेन्यू कहाँ से आता है, कहाँ जाता है। तो देखो, मशीनरी में इस कंपनी का दस परसेंट लग जाता है, ठीक है, रॉ मटेरियल्स में बीस परसेंट लग जाता है, सैलरीज ये फोर्टी परसेंट में तो सैलरी बांट देता है और बचा हुआ तीस परसेंट इसका प्रॉफिट होता है। सबसे पहली बात जो आपको यहाँ पर समझनी है, कोई भी चीज़ का जब हम टोटल करते हैं तो परसेंटेज वाइज वो हंड्रेड परसेंट होती है। तो एक तरीके से मैं ये बोलूँगा कि ये जो पूरा सर्कल है ये अपने आप में हंड्रेड परसेंट है। उसमें से इस सर्कल के हंड्रेड परसेंट में से टेन परसेंट इसके पास है, ट्वेंटी परसेंट इसके पास है, थर्टी परसेंट इसके पास है और फोर्टी परसेंट इसके पास है। यही चीज़ अगर मैं एंगल के फॉर्म में बताने की कोशिश करूं तो आप सभी को पता है एक सर्कल में जो टोटल एंगल होता है वो हमेशा कितने डिग्री का होता है, थ्री सिक्सटी डिग्री का होता है, ठीक है। कुछ डिग्री इसके पास है, कुछ डिग्री इसके पास है, कुछ डिग्री इसके पास है, कुछ डिग्री इसके पास है। सबसे पहले तो ये समझने की ज़रूरत है कि हमारा जो 100 परसेंट है वो डिग्रीज के फॉर्म में 360 डिग्री होता है, ठीक है। परसेंटेज वाइज ये सर्कल पूरा 100 परसेंट है और डिग्री वाइज ये पूरा का पूरा सर्कल 360 डिग्री है। तो एक्चुअली 100 परसेंट की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, 360 डिग्री होगी, ठीक है। इसी प्रकार जीरो से जीरो काट दूं तो आपको मिल जाएगा कि 10 परसेंट का मतलब 36 डिग्री होता है। तो कभी अगर आपको परसेंटेज से डिग्री या डिग्री से परसेंटेज कन्वर्जन के लिए आ जाए, जो कि क्वेश्चन काफ़ी पॉपुलर है, पूछता है, तो इस सिचुएशन में आपको सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि 10 परसेंट, सौ परसेंट तीन सौ साठ डिग्री के बराबर है तो 10 परसेंट छत्तीस डिग्री के बराबर होगा। या हम ऐसा बोल सकते हैं कि 36 डिग्री 10 परसेंट के बराबर है। अगर अब अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ 20 परसेंट कितने डिग्री के बराबर होगा, तो आप बोलोगे छत्तीस दूनी बहत्तर डिग्री के बराबर होगा। बोलो ठीक है। तीस परसेंट कितने डिग्री के बराबर होगा, तो आप बोलेंगे एक सौ आठ डिग्री, एक सौ आठ डिग्री के बराबर होगा। चालीस परसेंट कितने डिग्री के बराबर होगा, तो आप बोलेंगे 144 डिग्री के बराबर होगा। पचास परसेंट कितने डिग्री के बराबर होगा, तो पचास परसेंट के लिए आप बोलेंगे 180 डिग्री के बराबर होगा। तो बेसिकली परसेंटेज से डिग्री और डिग्री से परसेंटेज कन्वर्जन के लिए भी कई बार हमसे सवाल पूछ लेता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन कैसे बनते हैं, सबसे पहले इसको समझते हैं। तो देखो ये जो पूरा चार्ट आपको दिया हुआ है, इसमें कुछ सेक्शंस आपको डिवाइड किए होंगे, जैसे यहाँ पर मशीनरी हो गई, रॉ मटेरियल हो गया, प्रॉफिट हो गया, सैलरी हो गया। अब कभी-कभी क्वेश्चंस इनसे कंपैरेटिवली भी पूछ लेता है। फॉर एग्जाम्पल वो आपसे ऐसा पूछ सकता है कि बताओ मशीनरी रॉ मटेरियल का कितना परसेंट है, या मशीनरी पर कंपनी ने रॉ मटेरियल से कितना परसेंट कम खर्चा किया, या वो आपसे पूछ सकता है कि बताओ कंपनी के प्रॉफिट मशीनरी के कंपैरिजन में कितने परसेंट ज़्यादा हैं, ठीक है। इसी प्रकार आपसे पूछ सकता है कि चलो एक काम करो, ये बताओ कि मशीनरी का एंगल कितना होगा, मशीनरी का सेंट्रल एंगल कितना होगा। परसेंटेज में आपको पता है कि मशीनरी दस परसेंट है, तो दस परसेंट का सेंट्रल एंगल छत्तीस डिग्री होता है, तो आप यहाँ से बोलोगे कि मशीनरी का सेंट्रल एंगल छत्तीस डिग्री होगा, ठीक है। वो आपसे पूछ सकता है कि रॉ मटेरियल का सेंट्रल एंगल कितना होगा, तो हम बोलेंगे बीस परसेंट की वैल्यू बहत्तर डिग्री होती है, तो सेवेंटी टू डिग्री होगा। तो इसी प्रकार कंपैरिजन वाइज भी कभी-कभी क्वेश्चंस पूछ लेता है, कभी-कभी परसेंटेज से डिग्री पूछ लेता है, डिग्री से परसेंटेज पूछ लेता है। एवरेज और प्रॉफिट एंड लॉस कभी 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 यहाँ पर एप्लीकेशन होता है। तो जो भी आपने अभी तक पढ़ा हुआ है कहीं ना कहीं उसी का एप्लीकेशन है ये। अब यहाँ पर इसे अगर आपको समझना है तो सबसे पहले क्वेश्चन की लैंग्वेज को बहुत अच्छे से समझना होगा। तो सुनो क्वेश्चन कैसे पूछेगा, देखो वो बोलेगा एक वृत्तारेख में, वृत्तारेख में एक कंपनी के विभिन्न खर्चों का दर्श, को दर्शाया गया है, इसका अध्ययन करके प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये उसके खर्चे दिए हुए हैं कि भैया चालीस परसेंट वो सैलरी में बांट देता है, दस परसेंट उसकी मशीनरी है, रॉ मटेरियल उसका बीस परसेंट है, प्रॉफिट उसका तीस परसेंट है। सवाल सबसे पहले देखो क्या लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर वन क्या बोला है, कंपनी के प्रॉफिट और रॉ मटेरियल के बीच खर्चों का अनुपात ज्ञात करें।
कायदे से देखा जाए तो आपसे क्या पूछना चाह रहा है? अनुपात, रेशियो पूछना चाह रहा है वो। किसका रेशियो, अब ये समझने की जरूरत है। तो प्रॉफिट और रॉ मटेरियल का रेशियो। अब आप बोलेंगे सर प्रॉफिट तो तीस परसेंट है और रॉ मटेरियल बीस परसेंट है, मुझे तो एक्चुअली ये पता ही नहीं है कि कितना रुपए यहाँ पर लगा है और यहाँ पर लगा है। तो सुनो, एक छोटी सी बात समझो, अगर ये टोटल हंड्रेड परसेंट है और मैं बोल रहा हूं कि कंपनी का जो ये जो टोटल जो भी हंड्रेड परसेंट है रेवेन्यू, ये एक्चुअली सम एक्स रुपीज है, ठीक है, रुपीज एक्स। बात को समझना, ये पूरा एक्स रुपीज है, मुझे भी नहीं पता कितना है, ये सौ करोड़ भी हो सकता है, ये एक लाख भी हो सकता है, ये एक हजार करोड़ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। इस एक्स रुपीज का तीस परसेंट इधर है और इसी एक्स रुपीज का बीस परसेंट इधर है। अगर मुझे रेशियो निकालना होगा तो मैं कैसे निकालूंगा? एक्स रुपीज का तीस परसेंट यानी तीस बटा सौ, यही निकालूंगा, और एक्स रुपीज का बीस परसेंट यानी बीस बटा सौ। अब आप खुद सोच कर देखो, अगर मुझे रेशियो निकालना है तो ये जो एक्स है ये तो ऑटोमेटिकली अपने आप ही कड़े आएगा और हंड्रेड से हंड्रेड भी कड़े आएगा, जीरो से जीरो भी कड़े आएगा, तो रेशियो क्या बचेगा? थ्री टू टू का। तो कायदे से मैं आपको समझाना ये चाह रहा हूं कि अगर उसने आपको कभी रेशियो निकालने को बोला या कितने परसेंट ज़्यादा है कम है पूछा, बेसिकली कोई भी आपसे कंपैरिजन करने के लिए बोला, तो एक्चुअली हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी है ये मायने नहीं रखता। कंपैरिजन में टोटल मायने, टोटल कितना है ये मायने नहीं रखता। अच्छा, सेंट्रल एंगल के हिसाब से भी आप निकालोगे ना, चलो ये वाला सर्कल ना देकर आपको ये वाला दे दिया कि आपको परसेंटेज में नहीं बताया बट आपको किस में बता दिया, डिग्री में बता दिया, तब भी मैं यहाँ से देख सकता हूँ कि देखो रॉ मटेरियल और प्रॉफिट का जो आ, क्या बोलना चाहिए डिग्री है वो कितनी है, तो प्रॉफिट की है एक सौ आठ डिग्री और रॉ मटेरियल की है बहत्तर डिग्री। अब आप खुद देखो कि अगर आप काट लो इसे छत्तीस से, तो छत्तीस से काटने पर ये कितनी बार में आता है, तीन बार में आता है, और ये कटेगा कितनी बार में, दो बार में, तो यहाँ पर भी रेशियो वही निकल के आया। तो बेसिकली जो कैलकुलेशन से आंसर आपको परसेंटेज देगा वही कैलकुलेशन से आपको आंसर डिग्री देगा। बस जब भी टोटल देगा तो परसेंटेज में जब आप टोटल करोगे तो हंड्रेड परसेंट को इक्वल टू टोटल रखना, बट जब डिग्री में दिया होगा तो आप 360 डिग्री इक्वल्स टू टोटल रखोगे, ठीक है। अभी ये मैं आगे चल के क्वेश्चन में और क्लियर कर दूंगा। दूसरी बात, कंपैरिजन जब भी होगा तब टोटल क्या है उससे फर्क नहीं पड़ेगा। कंपैरिजन का मतलब परसेंटेज कंपैरिजन चीज होती है, रेशियो कंपैरिजन होता है। तो जब भी रेशियो या परसेंटेज निकालने बोलेगा तो एक्चुअली टोटल वैल्यू कितनी है वो मायने नहीं रखेगी, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। एक और क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन क्या बोला हुआ है, कंपनी के प्रॉफिट सैलरी के खर्चों से कितने प्रतिशत कम है। देखो सैलरी कितने की है, चालीस परसेंट की है, प्रॉफिट कितना है? तीस परसेंट का है। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं, अगर मैं इस पूरे खर्चे को ही सौ मान लूं, सपोज मान लेता हूं कि चलो टोटल रेवेन्यू ही सौ रुपए, तो सौ का चालीस परसेंट यानी चालीस रुपए इसने सैलरी में दिया, तीस रुपए इसका प्रॉफिट आया। तो उसने क्या पूछा, प्रॉफिट सैलरी से कितने प्रतिशत कम है। तो सबसे पहले ये देखो प्रॉफिट सैलरी से कितना कम है, तो आप बोलोगे सर दस रुपए कम है। किससे? सैलरी से। तो अपॉन में सैलरी आएगी इंटू हंड्रेड। ये परसेंटेज में मैंने आपको सिखाया है, बोलो हाँ। कितना आएगा? ट्वेंटी फाइव परसेंट। ये मैंने आपको परसेंटेज में सिखाया है कि ए बी से कितने प्रतिशत अधिक है या कम है, ठीक है, ए बी से कितने प्रतिशत अधिक है, अधिक है या कम है। ये मैंने आपको परसेंटेज में बताया कि ये कैसे निकालते हैं, अधिक है कि कम है, ठीक है। तो उसी चीज की एप्लीकेशन आपको यहाँ पर DI में देखने मिल रही है। बात समझ में आई? तो अब चलो सीधा क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चंस बनाने की कोशिश करते हैं, देखते हैं कितनी चीजें हमें समझ में आई हैं और कौन-कौन सी चीजें समझनी और बाकी हैं। क्वेश्चन देखते हैं सबसे पहले। देखो क्वेश्चन के लिखा हुआ है, कंपनी के प्रॉफिट का केंद्र पर कोण क्या होगा। प्रॉफिट का केंद्र पर कोण क्या होगा, तो चलो निकाल लेते हैं भाई। हमें क्या पता है, कंपनी के प्रॉफिट का हमें परसेंटेज वाइज पता है तीस परसेंट होता है। भाई हंड्रेड परसेंट जो भी इसका टोटल होगा हंड्रेड परसेंट डिग्री में तो वो तीन सौ साठ डिग्री के बराबर होगा। तो मैं ऐसा बोल सकता हूं कि दस परसेंट की वैल्यू छत्तीस डिग्री है, सही है, दस परसेंट की वैल्यू छत्तीस डिग्री है। अब आप खुद देखो कि प्रॉफिट कितने परसेंट है, तीस परसेंट। तीस परसेंट का मतलब कितना होगा, तो दस परसेंट की वैल्यू इतनी है तो तीस की कितनी होगी, तो छत्तीस इंटू तीन कर देंगे, कितना आ जाएगा एक सौ आठ डिग्री। तो हम बोल सकते हैं कि सेंट्रल एंगल कितने का होगा, एक सौ आठ डिग्री का होगा। इसी प्रकार आप चाहो तो रॉ मटेरियल का भी सेंट्रल एंगल निकाल सकते हो, चाहो तो मशीनरी, प्रॉफिट, सबका सेंट्रल एंगल आप निकाल सकते हो। बशर्ते आपको पता होना चाहिए कि hundred percent is actually three sixty degree. बोलो ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलें। चलिए क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, Previous year question है, क्वेश्चन को पढ़ते हैं पहले। निम्न में, निम्न वृत्तारेख में एक विद्यालय के विभिन्न प्रभागों के प्रभागों में प्रवेश छात्र की संख्या का दर्शन किया गया है। ठीक है, तो शिक्षा भाग में तीस परसेंट, तीस डिग्री, कला में एक सौ बीस डिग्री, विज्ञान में सौ डिग्री, वाणिज्य में पैंसठ डिग्री और विविध में पैंतालीस डिग्री। अब आपको सबसे पहले तो ये समझना है कि यहाँ पर ये सब डिग्री में दिए हैं, ना कि परसेंटेज में। तो जब भी डिग्री में दिया हो तो डिग्री का टोटल कितना होता है, तीन सौ साठ डिग्री होता है। तो यहाँ पर जो आपको टोटल मिलेगा वो हंड्रेड परसेंट या हंड्रेड नहीं मिलेगा, आपको एक्चुअली तीन सौ साठ मिलेगा। ठीक है, इसका अध्ययन करके प्रश्नों का उत्तर कीजिए। हम ये समझ गए हैं कि तीन सौ साठ डिग्री में से ये पैंतालीस है, ये तीस है, ये एक सौ बीस है, ये सौ है और ये पैंसठ है, पर टोटल कितना है, तीन सौ साठ डिग्री है।
अब जरा क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है। यदि विज्ञान में हजार छात्र हों तो वाणिज्य के वाणिज्य के छात्रों की संख्या विविध के छात्रों की संख्या विविध के छात्रों की संख्या से कितनी ज्यादा है? अच्छा, विविध के छात्रों की संख्या विविध के छात्रों की संख्या बेसिकली दो बार आ गए, इसे काट देना, से कितनी ज्यादा है। अब देखो यहां पर उसने क्या बताने की कोशिश की कि विज्ञान में सौ छात्र हैं। विज्ञान में सौ छात्र हैं का मतलब क्या टोटल में सौ छात्र हैं? नहीं, उसने विज्ञान बताया है। विज्ञान में डिग्री कितनी दी है? सौ डिग्री। तो मैं ऐसा बोल सकता हूं कि इस सौ डिग्री की जो एक्चुअल वैल्यू है वो है थाउजेंड स्टूडेंट्स। ठीक है, सौ डिग्री की जो एक्चुअल वैल्यू है वो है थाउजेंड स्टूडेंट्स। तो अब अगर मुझे एक चीज पता चल गई कि सौ डिग्री का मतलब हजार स्टूडेंट, तो क्या मैं यहां से दस डिग्री का मतलब नहीं निकाल सकता? दस डिग्री का मतलब कितना होगा? सौ बच्चे। एक डिग्री का मतलब कितना होगा? दस बच्चे। अब अगर मेरे पास एक डिग्री आ गई है तो अब आप मुझसे कोई भी डिग्री पूछो मैं बता सकता हूं। अगर वो मुझसे पूछेगा कि बताओ टोटल कितने हैं, तो मुझे पता है टोटल तीन सौ साठ लोग हैं। तो तीन सौ साठ डिग्री का मतलब कितना हो जाएगा? तो सौ डिग्री का मतलब हज़ार, तो तीन सौ साठ डिग्री का मतलब तीन हज़ार छः सौ। तो अगर वो मुझसे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पूछता तो मैं बोलता तीन हज़ार छः सौ टोटल स्टूडेंट्स है। उसने क्या पूछा? उसने पूछा वाणिज्य के छात्रों की संख्या विविध के छात्रों की संख्या से कितनी ज्यादा है। देखो वाणिज्य में कितने डिग्री लोग हैं? पैंसठ डिग्री। विविध में कितने हैं? पैंतालीस डिग्री। तो वाणिज्य की डिग्री कितनी ज्यादा हुई? तो आप बोलेंगे सर ये तो बीस डिग्री ज्यादा हुई। ठीक है, तो आपको वैल्यू किसकी निकालनी है? क्या आपको पैंसठ की वैल्यू निकालनी है, पैंतालीस की निकालनी है या बीस की निकालनी है? तो आप खुद समझदार हैं, अगर ज़्यादा पूछा है तो हम बोलेंगे बीस डिग्री ज़्यादा है यानी बीस की वैल्यू निकालनी है। आपको पता है दस डिग्री की वैल्यू सौ है तो बीस डिग्री की कितनी होगी? दो सौ डिग्री होगी, दो सौ स्टूडेंट्स होंगे। तो हम बोल सकते हैं कि वाणिज्य में विविध से दो सौ स्टूडेंट ज़्यादा हैं, यानी ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, आराम से एक्सप्लेन करके आपको समझा रहा हूँ, इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है, नहीं तो ये क्वेश्चन बहुत ही सेकंड्स का था। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो अगला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है। यदि विज्ञान में हजार छात्रों को प्रवेश मिला हो तो विज्ञान तथा कला के छात्रों का अनुपात कितना होगा? अब देखो विज्ञान में हजार छात्रों को मिला है निवेश या एक तरीके से एडमिशन, तो विज्ञान और कला का रेशियो पूछा है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि कंपैरिजन में एक्चुअली हमें एग्जैक्ट वैल्यू की जरूरत नहीं होती। जब मुझे कंपैरिजन ही करना है तो मैं डिग्री पर ही कर दूंगा, जो डिग्री पर आएगा वही नंबर्स पर भी आएगा। तो इस क्वेश्चन के लिए मुझे एक्चुअली नंबर्स की ज़रूरत नहीं थी, मुझे तो डिग्री की ज़रूरत थी या परसेंटेज। अगर ये परसेंटेज में होता तो भी मैं डायरेक्ट परसेंटेज कंपेयर कर देता, अगर डिग्री है तो डिग्री को भी मैं डायरेक्ट कंपेयर करके बता सकता हूँ कि अनुपात डिग्री में अगर पाँच अनुपात सात का आ रहा है तो एक्चुअल नंबर्स में भी रेशियो फाइव टू सेवन का आएगा।
ठीक है, और परसेंटेज में भी रेशियो, परसेंटेज में भी ratio five is to seven का आएगा। परसेंटेज में ratio five is to seven का ये मतलब नहीं है कि ये पाँच परसेंट और सात परसेंट है या ये पचास और ये सत्तर है, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ मैं। रेशियो आएगा फाइव इज टू सेवन का, तो जो भी परसेंटेज आएगा वो इसी रेशियो में रहेगा। ठीक है, बात समझ में आ गई सभी को। Simple question, five is to seven, sorry five is to six, I am really sorry, five is to six हमारा सही आंसर होगा, यानी ऑप्शन डी। बोलो बात समझ में आ गई सभी को, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। अगले क्वेश्चन पर चलें। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, यदि विज्ञान में हजार छात्रों का प्रवेश को प्रवेश मिला तो कुल छात्रों की संख्या कितनी होगी। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको समझाया था कि भाई सौ परसेंट की, सौ डिग्री की वैल्यू अगर हजार स्टूडेंट्स हैं और उसने आपसे टोटल पूछा तो टोटल अब हंड्रेड है ही नहीं, क्योंकि बात डिग्री में हो रही है तो टोटल तीन सौ साठ डिग्री होगा। तो सौ डिग्री की वैल्यू आपको पता है कितनी है, हजार है, तो तीन सौ साठ डिग्री की वैल्यू कितनी होगी, तीन सौ साठ डिग्री की वैल्यू तीन हज़ार छह सौ स्टूडेंट्स होगी, यानी ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। बोलो ठीक है। आप बोल रहे होंगे कि सर ये बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन है, तो मैं बोलूंगा कि हाँ सिंपल क्वेश्चन है, बट हम धीरे धीरे ही लेवल बढ़ाने वाले हैं। हम अचानक से एकदम हाई एंड क्वेश्चंस नहीं करेंगे, हम पहले एकदम बेसिक क्वेश्चंस करेंगे। ठीक है, बेसिक क्वेश्चंस का फिर हम थोड़ा सा लेवल बढ़ाएंगे, लेवल अप करेंगे और फिर इसको हम मॉडरेट बोलेंगे। बेसिकली यही क्वेश्चंस हमें करने हैं मॉडरेट। और एक होता है हाई एंड क्वेश्चंस, ठीक है, high end questions basically bank PO NPO में पूछे जाते हैं, तो बहुत हाई एंड क्वेश्चंस भी नहीं बनाने हमको, जो एग्जाम में आता है वो बनाना है, और वो है मॉडरेट लेवल ऑफ क्वेश्चंस। ठीक है, जहां पर थोड़ा सा समझना पड़े और थोड़ा सा कैलकुलेशन रहे, यही क्वेश्चंस हमें करने होते हैं। आपको बहुत सारे क्वेश्चंस दिखेंगे जहां पर आपको दो दो pie chart दिख रहे हैं, दो दो लाइन ग्राफ बार ग्राफ दिख रही हैं, तो इस टाइप के जो क्वेश्चंस है ना ये थोड़े से हाई एंड क्वेश्चंस में आ जाएंगे अगर डेटा बहुत कॉम्प्लिकेटेड है तो। नहीं है तो हम बिल्कुल इसको मॉडरेट में गिन सकते हैं। आगे चल के थोड़ा सा और इनके बारे में भी पढ़ेंगे, अभी बिल्कुल बेसिक से शुरू किया तो इजी क्वेश्चंस ही बनाएंगे। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, निम्नलिखित pie chart कर्मचारी चयन आयोग एसएससी बेसिकली कोलकाता के चौदह से चौदह सौ अधिकारियों के लिए परिवहन माध्यमों को दर्शाता है। तो बेसिकली कोलकाता एसएससी में जितने भी चौदह सौ कर्मचारी हैं उसमें से जो भी लोग जिस भी गाड़ी या वाहन से आते हैं, परिवहन से आते हैं, उसका pie chart दिया हुआ है। ठीक है, अध्ययन कीजिए और प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ठीक है, आठ परसेंट लोग मेट्रो ट्रेन से आते हैं, छत्तीस परसेंट लोग रेलगाड़ी से आते हैं, बीस परसेंट लोग बस से आते हैं, इक्कीस परसेंट लोग कार से आते हैं और पंद्रह परसेंट लोग दोपहिया वाहन से आते हैं। ठीक है, परसेंटेज वाइज दिया है तो अब आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर जो टोटल बनेगा वो एक्चुअली हंड्रेड परसेंट बनेगा। अच्छा, कर्मचारी चयन आयोग एसएससी कोलकाता में नंबर ऑफ कर्मचारी कितने हैं? तो आप बोलोगे सर चौदह सौ कर्मचारी हैं। तो ये जो चौदह सौ टोटल कर्मचारी हैं ये बेसिकली किसी एक की वैल्यू नहीं है, टोटल हंड्रेड परसेंट की वैल्यू है चौदह सौ कर्मचारी यानी चौदह सौ। बोलो ठीक है, बात समझ में आई। तो यहाँ से भी अगर मैं आपसे पूछूं एक परसेंट कितना होगा तो आप बहुत इजीली बता सकते हो चौदह होगा। अब मैं आपसे किसी की भी वैल्यू पूछ सकता हूं तो आप मुझे एग्जैक्ट नंबर्स में बता पाओगे। चलो क्वेश्चन देखते हैं, सबसे पहले किस टाइप से पूछा हुआ है। क्वेश्चन में क्या पूछा है, देखो, परिवहन माध्यमों में के रूप में मुख्य प्रमुख दो पहिया वाहन और कारों का अनुपात ज्ञात करें। ठीक है, दो पहिया वाहन और कार, इनका रेशियो निकालना है। अब रेशियो निकालने के लिए एग्जैक्ट वैल्यू की जरूरत है क्या? बिल्कुल नहीं है। सिर्फ परसेंटेज दिया तो भी काम चल जाएगा, एंगल या डिग्री दिया होता तो भी काम चल जाता। तो हमें रेशियो किसका निकालना है, दो पहिया वाहन और कार का, यानी पंद्रह और इक्कीस का। ठीक है, कंपैरिजन में टोटल वैल्यू की जरूरत नहीं होती है, हालांकि आप टोटल वैल्यू निकाल कर करने की कोशिश करेंगे तब भी यही आंसर आएगा। टोटल वैल्यू निकाल कर करेंगे तो क्या होगा, तो देखो पंद्रह परसेंट किसका पंद्रह परसेंट, टोटल का पंद्रह परसेंट यानी चौदह सौ का पंद्रह परसेंट, पंद्रह बटे सौ। बोलो ठीक है, रेशियो किसका, चौदह सौ का इक्कीस परसेंट, इनका रेशियो निकालना है। आप खुद देख रहे हैं टोटल से टोटल कैंसिल आउट हो रहा है, हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल आउट हो रहा है, तीन से काट लो पांच बार में, तीन से काट लो सात बार में। बोलो ठीक है, रेशियो कितना आ जाएगा, फाइव इस टू सेवन। अब फाइव इस टू सेवन लाने के लिए हम चाहते तो पूरा कैलकुलेट करके भी निकाल सकते थे या सीधा सीधा परसेंटेज कैलकुलेशन करते तब भी यही आंसर आता। तो फाइव इस टू सेवन हमारा सही आंसर होगा, ऑप्शन सी। बोलो ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलें। चलो अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, रेलगाड़ी में जाने वाले अधिक अधिकारियों तथा कार में जाने वाले अधिकारियों की संख्या का अंतर बताएं। यहां पर उसने कंपैरिजन नहीं पूछा है, इस बार उसने सीधा सीधा अंतर पूछ लिया, यानी नंबर ऑफ डिफरेंस, डिफरेंस क्या है, डिफरेंस क्या है किसका, किसका, रेलगाड़ी, हाँ रेलगाड़ी से जाने वाले और कार से जाने वाले। तो देखो रेलगाड़ी से जाने वाले कितने परसेंट लोग हैं, छत्तीस परसेंट लोग हैं। तो छत्तीस परसेंट और इक्कीस परसेंट इसका अंतर पूछा है। अंतर अगर आप निकालोगे तो वैसे तो आपको पंद्रह परसेंट सीधा सीधा दिख जाएगा, बट परसेंटेज में नहीं पूछा है, नंबर में पूछा है। तो ये जो पंद्रह परसेंट है ये किसका पंद्रह परसेंट है, तो भाई ये टोटल का ही पंद्रह परसेंट है, क्योंकि ये छत्तीस भी किसका था, टोटल का था, ये इक्कीस भी किसका था, टोटल का था। तो टोटल के छत्तीस में से टोटल का इक्कीस माइनस करोगे तो बचेगा क्या, टोटल का पंद्रह। टोटल है कितने, तो क्वेश्चन की शुरुआत में ही बता दिया था कि टोटल है कितने लोग, चौदह सौ लोग। तो पंद्रह बटे सौ गुणित चौदह, बोलो ठीक है, चौदह सौ।
बात समझ में आई कि नहीं आई? काट लोगे, कैलकुलेट कर लोगे, आंसर आ जाएगा चौदह इंटू पंद्रह कितना होता है? ये हो जाएगा सात और दो सौ दस। तो दो सौ दस लोगों का अंतर है, तो हमारा आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। बोलो ठीक है, सिंपल, कोई दिक्कत नहीं किसी को, समझ में आ रहा होगा मेरे ख्याल से। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, मेट्रो रेल से कार्यालय जाने वाले अधिकारियों की संख्या कितनी है? आपसे सीधा सीधा पूछ लिया मेट्रो रेल से जाने वालों की संख्या कितनी है, यानी बेसिकली आपसे आठ परसेंट की वैल्यू पूछ लिया है। हंड्रेड परसेंट की वैल्यू उसने शुरुआत में ही बताई थी कितनी है, चौदह सौ। एक परसेंट की वैल्यू वहीं पर हमने निकाल ली थी कितनी होती है, चौदह। बोलो बात समझ में आई। तो आठ परसेंट की कितनी होगी? आठ परसेंट का मतलब होगा चौदह इंटू आठ। चौदह इंटू आठ कितना होता है, वन फोर्टी टू होता है। चौदह अट्ठे एक सौ बयालीस, ऑप्शन ए सही होगा। बोलो ठीक है, सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं किसी को। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, कार से कार्यालय जाने वाले अधिकारियों की संख्या कितनी है? कार से यानी इक्कीस परसेंट, इसकी संख्या निकालनी है। अभी आपको बताया मैंने एक परसेंट की वैल्यू कितनी है, चौदह है, है कि नहीं? तो इक्कीस परसेंट की कितनी होगी? इक्कीस परसेंट का मतलब होगा चौदह इंटू इक्कीस। ठीक है, बात समझ में आ गई। इक्कीस इंटू चार कर लेना, एटी फोर आ जाएगा, चार इधर आ जाएगा, आठ कैरी हो जाएगा, यहाँ पर ऐड कर लेंगे तो टू नाइन्टी फोर आपका सही आंसर होगा, यानी ऑप्शन डी। बोलो ठीक है, सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको ना समझ में आए। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, निम्नलिखित pie chart में चार कंपनियों एस, टी, यू और वी का बाजार शेयर दिया गया है। ठीक है, इनके बाजार शेयर दिए हैं, ध्यान से देखोगे डिग्री में दिए हैं, परसेंटेज में नहीं दिए हैं। तो जो टोटल बाजार का शेयर होगा वो सौ परसेंट ना होने के बजाय तीन सौ साठ डिग्री होगा। ठीक है, कुल बाजार बहत्तर करोड़ रुपए का है। pie chart का अध्ययन कीजिए और प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ठीक है भाई, हम समझ गए। तीन सौ साठ डिग्री का मतलब बहत्तर करोड़ रुपए होता है। ठीक है, बहत्तर सी आर होता है। मेरे ख्याल से इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, यहाँ तक किसी को किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब सुनो, मैं यहाँ से एक डिग्री की वैल्यू निकालनी चाहूँ तो कैसे निकालूंगा? सीधा डिवाइड कर दूंगा। कितनी बार में कटेगा? तो मेरे ख्याल से एक बटा पाँच सी आर, एक बटा पाँच सी आर। ठीक है, चाहो तो आप इसे zero point two C R बोल सकते हो, या आप इसे बीस लाख बोल सकते हो।
ठीक, एक डिग्री की वैल्यू ये मैंने पहले ही निकाल के रख ली क्योंकि मुझे पता है डिग्री दी है, टोटल भी दिया है, कहीं ना कहीं यूज़ तो आ ही जाएगा। तो ये छोटा सा मैंने पहले ही दिमाग में छोटा सा कैलकुलेशन करके रख लिया। अब ज़रा क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, अधिकतम बाजार शेयर वाली कंपनी कौन सी है? ये देखो, ये तो निहायत ही फालतू क्वेश्चन हो गया कि नहीं। सबसे ज़्यादा शेयर किसका है, जिसका परसेंटेज सबसे ज़्यादा होगा या जिसकी डिग्री सबसे ज़्यादा होगी? सबसे ज़्यादा डिग्री वी की है, ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। इन बिलीव में ऐसे क्वेश्चन भी पूछे हुए हैं एसएससी ने। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, कंपनी वी और कंपनी यू के बाजार शेयर का अंतर है, बाजार शेयर का अंतर और करोड़ों में वैल्यू दी है, यानी एग्जैक्ट वैल्यूज उसने पूछी हुई है। कंपनी वी और कंपनी यू, जरा इनके बीच का अंतर देखो कितना है। तो देखो 120 डिग्री और 100 डिग्री का अंतर अगर आप निकालोगे तो वैसे तो आपको पता है 20 डिग्री आएगा, पर 20 डिग्री की वैल्यू कितनी है? तो अभी थोड़ी देर पहले अपन ने क्या निकाला था भाई, एक डिग्री की वैल्यू अगर एक बटा पाँच करोड़ है तो 20 डिग्री की कितनी होगी? 20 डिग्री की कितनी होगी? तो 20 इंटू एक बटा पाँच करोड़ होगी। यानी एक तरीके से देखूं तो सीधा सीधा 4 करोड़ का अंतर आएगा। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत इसमें नहीं होनी चाहिए। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, नीचे दी गई pie chart का अध्ययन कीजिए और निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ठीक है भैया, ये pie chart है। ये जो pie chart है बेसिकली किसका pie chart है? तो ये छपाई प्रभार दिया हुआ है, विविध दिया हुआ है, कागज़ की कीमत दिया हुआ है, रॉयल्टी दिया हुआ है, विज्ञापन और <clears throat> ठीक है। तो बेसिकली ये जहाँ तक मेरे को समझ में आ रहा है, एक पब्लिकेशन का उन्होंने दिया हुआ है कि पब्लिकेशन की जो खर्चे हैं वो कहाँ कहाँ पर कितने परसेंट में होते हैं। परसेंट दिए हैं, समझ जाना टोटल सौ परसेंट ही होगा। ठीक है, क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, बोला है यदि विविध प्रभार छः हज़ार रुपये है, विविध प्रभार यानी ये इसकी वैल्यू अगर छः हज़ार रुपये है तो विज्ञापन प्रभार क्या है। विज्ञापन प्रभार पर ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि विज्ञापन प्रभार एक्चुअली अट्ठारह परसेंट का है। अगर उसने आपको चार परसेंट की वैल्यू दे दी है छः हज़ार रुपया और आपसे अट्ठारह परसेंट की वैल्यू पूछ ली है जो कि आपका विज्ञापन है, तो ये बताना कोई बहुत महान काम तो है नहीं, है कि नहीं? बहुत सिंपली बता दोगे। मैं यहाँ से चाहो तो आप एक परसेंट की वैल्यू निकाल लो, चाहो तो दो परसेंट निकाल लो। दो परसेंट कितना आएगा? तीन हज़ार आएगा। इसमें उठाकर नौ का मल्टीप्लाई कर लोगे तो अट्ठारह हो जाता है, तो इसमें भी उठाकर नौ का मल्टीप्लाई कर लेना, नौ तीया सत्ताईस होता है, तो सत्ताईस हज़ार रुपया हमारा विज्ञापन प्रभार होगा। यहाँ तक भी किसी को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, छपाई प्रभार का केंद्रीय कोण विज्ञापन प्रभार के केंद्रीय कोण से x अधिक है तो x का मान ज्ञात करें। बहुत बढ़िया, केंद्रीय कोण निकालने को बोला है, पर सिंपल केंद्रीय कोण नहीं, अंतर बोला है किस किस का, छपाई प्रभार और विज्ञापन प्रभाव। देखो छपाई कितना है? 35 डिग्री। विज्ञापन कितना है? 18 डिग्री। अगर मैं आपसे सीधा सीधा बोलूं कि चलो सेंट्रल एंगल या तेल लेना, सीधा पहले ये देखते हैं कि परसेंटेज में कितने का अंतर है, तो आप बोलोगे सर 35 में से 18 माइनस करेंगे तो कितना आएगा, तो आप खुद ही बता सकते हैं सत्रह डिग्री, सॉरी सत्रह परसेंट आएगा। बोलो हाँ यही आएगा। अब आप मुझे खुद सोच कर बताओ कि अगर मुझे 17% का एंगल निकालना है तो कैसे निकालूंगा, तो आपको पता है 360 डिग्री कितना होता है, 100% होता है। टोटल तो सेम रहेगा ना भाई, जो परसेंटेज में है 100% वो डिग्री में 360%, टोटल तो कोई चेंज नहीं कर सकता परसेंटेज और डिग्री वाइज। तो 100% की वैल्यू अगर इतनी है तो 1% की वैल्यू कितनी होगी, तो आप बता सकते हैं 3.6 डिग्री के बराबर होगी। और अगर मैं आपसे 17 की वैल्यू पूछ रहा हूं तो आप 17 की वैल्यू कैसे बताएंगे, सिंपल मल्टीप्लाई करके। 17% की वैल्यू कितनी होगी, तो आप बोलेंगे सर हमें मल्टीप्लाई करना है 3.6 इंटू सेवनटीन, आंसर कितना आएगा मल्टीप्लाई करने पर 61.2 डिग्री। ये 17% की वैल्यू है, यानी दो लोगों के प्रतिशत का अंतर 17% है, तो एंगल में डिफरेंस कितने का आएगा 61.2 डिग्री, यानी ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन। चलो आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, कागज की कीमत के सेक्टर का केंद्रीय कोण कितना होगा। कागज की कीमत का मतलब 10%, कागज की कीमत है 10%। अब आप खुद बताइए, टोटल तो होता है 360 डिग्री, 360 डिग्री 100% के बराबर होता है, होता है कि नहीं होता है? मैंने आपसे पूछा कि चलो बताओ 10% का केंद्रीय कोण कितना होगा, 10% का केंद्रीय कोण कितना होगा, 10% का 36 डिग्री होगा। अब ये 10% चाहे कागज की कीमत हो, चाहे विविध हो, चाहे छपाई हो, कोण तो 36 डिग्री ही होगा, यानी ऑप्शन तो सी होगा। अब ये कीमत कागज की जगह, ये कागज की जगह रॉयल्टी 10% होती तो रॉयल्टी का सेंट्रल एंगल 36% हो जाता। तो बेसिकली जो एंगल है वो परसेंटेज के साथ लिंक करता है, ठीक है, उस परसेंटेज या उस एंगल का नाम क्या है उससे फर्क नहीं पड़ता। चलिए मेरे ख्याल से आपको बात समझ में आ गई होगी। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, रियल्टी और जिल्द सा, साज के प्रभाव के बीच का अनुपात क्या है। ठीक है, रॉयल्टी और इसके बीच रॉयल्टी कितनी दे रहे हैं भाई अपन, 15%। जिल्द, जिल्द साज, जिल्द साज प्रभाव, ठीक है, मुझे नहीं पता एक्चुअली ये क्या होता है। ठीक है, जिल्द साज प्रभाव के इनके बीच का अनुपात निकालना है। रॉयल्टी कितना परसेंट है, 15।
ये कितना परसेंट है? अट्ठारह। रेशियो निकालने के लिए मैंने आपको पहले भी बोला कि हमें एक्चुअली रेशियो निकालने की किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, या तो दोनों परसेंटेज हो या दोनों डिग्री हो। रेशियो निकालने के लिए वो काफ़ी होता है। परसेंट से परसेंट कैंसिल हो गया, तीन से काट लीजिएगा, पाँच अनुपात छः आपका आंसर होगा ऑप्शन ए। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन में बोला है study the given chart and answer the following question, what is the central angle corresponding to the production steel by Kerala. देखो यहाँ पर प्रोडक्शन दिया हुआ है ऑफ स्टील डिफरेंट स्टेट का। राजस्थान का यहाँ पर अलग से दिया हुआ है कि राजस्थान ने इतना प्रोडक्शन किया है, गुजरात ने सो एंड सो प्रोडक्शन किया है, ये हमारे राजस्थान का है, ठीक है, ये गुजरात का है, ये दिल्ली का है, ये केरला का है, ठीक है, और ये हमारा तमिलनाडु का है। तो इतना प्रोडक्शन हमें किया है। अब देखो ना तो ये डिग्री है ना ही ये एंगल है, उसने एक्चुअली प्रोडक्शन ही बता दिया है कि राजस्थान का इतना प्रोडक्शन है, ये क्वांटिटी उन्होंने किसकी दे दी है, प्रोडक्शन की दे दी है। तो सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि जो टोटल प्रोडक्शन होगा वो डिग्री वाइज कितना होगा। तो आप बोलेंगे सर जो भी टोटल प्रोडक्शन होगा वो डिग्री में तो 360 डिग्री के बराबर होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं? टोटल जो भी प्रोडक्शन होगा वो 360 डिग्री के बराबर होना चाहिए। तो चलो सबसे पहले टोटल कर लेते हैं। ये कितना हो जाएगा, 460, 460 और 200, ये हो जाएगा आपका छः सौ साठ, छः सौ साठ और एक सौ अस्सी, एक सौ साठ, तो ये मेरे ख्याल से पूरा हज़ार हो रहा है, ठीक है। तो 36 डिग्री का मतलब कितना होता है, हज़ार। जो टोटल प्रोडक्शन है वो एक्चुअली थाउजेंड का है और टोटल एंगल कितना है, 360 डिग्री का है। हमसे क्या पूछा गया है, देखो हमसे पूछा गया है कि केरला का सेंट्रल एंगल कितना है। अब देखो केरला का प्रोडक्शन कितना है, तो आप बोलोगे सर 200। तो एक तरीके से हज़ार की वैल्यू अगर 360 डिग्री है तो 200 की वैल्यू कितनी होगी, तो 200 की वैल्यू के लिए आप सिंपल 5 से डिवाइड कर देना। इसको भी 5 से डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा और इसको भी 5 से डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा। कितना आएगा, 72 डिग्री। तो यहाँ से मैं सीधा सीधा देखकर बता सकता हूँ कि 200 की वैल्यू डिग्री में 72 डिग्री है, तो केरला का central angle actually option D होगा, यानी 72 डिग्री होगा। मेरे ख्याल से आपको बात समझ में आ गई होगी। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। बस यहाँ पर आपको ध्यान क्या देना था, ध्यान आपको ये देना था कि जो टोटल एंगल है 360 डिग्री वो आपके टोटल प्रोडक्शन के बराबर होगा। उसने प्रोडक्शन की जो वैल्यूज है वो टुकड़ों में दी है, टोटल करके नहीं बताया था आपको, ठीक है। बढ़िया क्वेश्चन था। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर और अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर आपको बोला है Various expenditure increase incurred by a publishing company, ठीक है, एक पब्लिशिंग कंपनी है, उसमें जितने भी खर्चे हुए हैं वो यहाँ पर बताए हुए हैं। पब्लिशिंग अ बुक इन 2018 गिवन द फ्लो चार्ट, ठीक है, यहाँ पर इस तरीके से pie chart आपको दिया हुआ है। क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है, printed price on the book is 15% above the cost price, ठीक है, तो जो आपका प्रिंटेड प्राइस है, प्रिंटेड प्राइस यानी एमआरपी एक तरीके से जो है वो कितना है, वो 15% अबव द कॉस्ट प्राइस है, यानी 115% है किसका, कॉस्ट प्राइस का। बात समझ में आई? वो बोल रहा है if the printed price on a book is 942 rupees, MRP अगर किसी बुक की 942 रुपीज है तो आपको बोला है the cost of paper for a single copy in rupees rounded off one digit तक आपको बताना है। सबसे पहले तो ये समझो कि आपको निकालना पड़ेगा टोटल कॉस्ट प्राइस। कितनी कॉस्ट प्राइस? भाई एक बुक का कॉस्ट प्राइस आपको निकालना पड़ेगा। कॉस्ट प्राइस का 115% आपका एमआरपी है। यहां तक बात समझ में आ गई। अब ये जो टोटल खर्चा दिया हुआ है ना, ये बेसिकली एक बुक का कॉस्ट प्राइस का खर्चा है कि 10% रॉयल्टी में लगता है, 15% प्रिंटिंग में लगता है, पंद्रह परसेंट, बारह परसेंट प्रिंटिंग में लगता है, 15% पेपर कॉस्ट है, 18% बाइंडिंग है, 20% का प्रमोशन है, ट्रांसपोर्टेशन में 25% लग जाता है। तो एक बुक में इतने खर्चे होते हैं, ठीक है। ये सब मिलाकर उसकी कॉस्ट प्राइस बनती है जो कि होती है 100% की। बात समझ में आ गई। 115% पर उसे बेचा जाता है। तो बेसिकली आपको निकालना क्या है, आपको ये निकालना है कि कॉस्ट ऑफ पेपर कितनी है। कॉस्ट ऑफ पेपर का मतलब 15% की वैल्यू आपको निकालनी है। दिया क्या है, 115%, 115% की वैल्यू आपको दे दी है, कितनी है, 942। निकालना क्या है, 15% की वैल्यू, क्योंकि यही 15% है किसकी, कॉस्ट ऑफ पेपर की। खत्म, क्वेश्चन बस इतना ही था, सिंपल है। चलो कैसे निकालेंगे, तो सुनो एक काम करते हैं, सबसे पहले 1% निकालना है, पहले 1% निकालो। 1% कितना होगा, ठीक है, 1% होगा 942 अपॉन 115, तो 15% कितना होगा, 942 अपॉन 115 इंटू 15। बोलो ठीक है। जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपको आंसर मिलेगा, कितना मिलेगा, तो ये आपको मिलना चाहिए अराउंड, अराउंड, अ, 122 के अराउंड मिलना चाहिए, ठीक है, एक सौ बाईस दशमलव समथिंग, तो एक सौ बाईस दशमलव नौ। इस तरीके से आपको आंसर बहुत इजीली मिल जाएगा। करना कैसे, तो देखो काटना पीटना तो थोड़ा सा पड़ेगा, ठीक है, जैसे 5 से काटा तो ये आ जाएगा 23 बार में, 5 से काटा तो ये आ गया 3 बार में, ठीक है। अब ये और कट सकता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं कट सकता है तो फिर इसी को कैलकुलेट करना पड़ेगा। बात समझ में आई?
मेरे ख्याल से इतनी बड़ी भी कोई समस्या नहीं है, थोड़ा सा कैलकुलेशन ज़रूर है बट ठीक है, मैनेजेबल है, उतना उतना मैनेजेबल है। बात समझ में आ गई सभी को। चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है। The following pie chart represent percentage wise weightage distribution of different fruits of 2500 kg of fruit at one fruit shop. Total जितना है वो कितना है, 2500 केजी है। अगर ये परसेंटेज में दिया है तो मैं बोलूँगा 100% की वैल्यू 2500 केजी है। किसी दुकान में 2500 केजी के फ्रूट्स रखे हुए हैं, उसका परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन दिया है कि उसमें से 15% बनाना है, 10% मैंगो है, 24% गुआवा है, 11% ऑरेंज है, 12% एप्पल है, 8% ग्रेप्स हैं और बचे हुए जो हैं ड्रैगन फ्रूट या इधर उधर के फालतू के फ्रूट्स 20% हैं। ठीक है, क्या पूछा है आपसे, what is the difference between weights of banana and orange in the fruit shop. Banana और ऑरेंज के बीच में कितने का अंतर है वजन का? तो बनाना और ऑरेंज में आप देखोगे परसेंटेज वाइज 4% का अंतर है। बोलो हाँ, अगर 100% की वैल्यू इतनी है तो 4% की कितनी होगी? सिंपल क्वेश्चन है। इसे 25 से डिवाइड कर देना तो 4 आ जाएगा, इसे भी 25 से डिवाइड कर देना तो वैल्यू आ जाएगी 100 केजी, यानी 4% की वैल्यू 100 केजी। आंसर होगा ऑप्शन बी। ठीक है, मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा आप सभी को। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है। The pie chart shows given below, given below shows the expenditure incurred by a seven person on seven, by a person on seven article. ठीक है, 7 आर्टिकल्स में एक आदमी ने खर्च किया है। कौन कौन सा है वो आर्टिकल? आर्टिकल है S T U V W R W P Q R, ये वो 7 आर्टिकल्स हैं जिस पर एक आदमी ने खर्चा किया है। Total expenditure on all 7 articles is तीन सौ, थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। Degree wise आपको दिया हुआ है सब कुछ, तो समझ जाओ टोटल है 360 डिग्री, जिसकी वैल्यू है 3600 रुपया। बोलो बात समझ में आई? क्वेश्चन में क्या पूछा है? Expenditure incurred on a particular item is shown in the terms of degree. ठीक है, with respect to your total expenditure incurred in all the 3 articles. What is the average expenditure incurred in on the article P and Q? P और क्यू पर एवरेज कितने का खर्चा हुआ? अब देखो पी का है 70 डिग्री और क्यू का है 120 डिग्री, इनका एवरेज कितना होगा? तो आपको एवरेज निकालना है, तो डिग्री वाइज एवरेज कितना होगा? तो एवरेज आएगा 70 प्लस 120 बटे दो। डिग्री वाइज एवरेज कितना होगा? ये हो जाएगा 190 बटे दो, यानी 95 डिग्री। ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ, 95 डिग्री का एवरेज आएगा। पर वैल्यू रुपीज में पूछी है तो 95 रुपीज मत बोल देना, एक डिग्री की वैल्यू निकालो सबसे पहले कितनी आएगी, एक डिग्री की वैल्यू है 10 रुपया, तो 95 डिग्री की वैल्यू कितनी होगी, 950 रुपीज। बोलो ठीक है, तो एवरेज आएगा 950 यानी ऑप्शन डी। मेरे ख्याल से आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा और आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि pie chart एक्चुअली इतना कठिन टॉपिक भी नहीं है। नो डाउट नेक्स्ट सेशन में हम लोग pie chart पर, ठीक है, pie chart पर कुछ अच्छे क्वेश्चन लेकर आएंगे जिन पर लेवल थोड़ा सा ऊंचा रहेगा, बट वो क्वेश्चंस भी आप देखेंगे कि बहुत इजीली बन रहे हैं। दो pie chart वाले या एक pie chart एक बार ग्राफ वाला, लाइन ग्राफ वाला, तो इस टाइप के भी जो क्वेश्चंस हैं मैं वो भी लेकर आऊंगा अगले सेशन में आपके लिए। तो pie chart का आज हमने बेसिक देखा है, बिल्कुल सिंपल कंसेप्ट देखा है, कुछ बेसिक से क्वेश्चन लगाए हैं, सीजीएल 2022 के क्वेश्चंस थे जो एग्जाम में पूछे हुए हैं वो लगाए हैं। तो अगले सेशन में मिलते हैं, तब तक के लिए keep studying, stay safe, thank you. अगर वीडियो अभी तक आपने देखा है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। Bye bye, take care, thank you and जय हिंद।